बच्चा तब एक्जाम्पल 8.2 देखते हैं मोशन चेप्टर का सम में क्या गीवन है? फो पहले सम रीड कर लेते सम में क्या बोला है? तो ओडो मेटर ओफ अ कार reads 2000 किलो मेटर at the start of the trip and 2004 किलो मेटर at the end of the trip if the trip took 8 hours calculate the average speed of the car in किलो मेटर पर आर and meter per second तो हमें कार का ओडो मेटर क्या दिखा रहा है? कि जब हमने trip start की तो उसका reading क्या था? 2000 किलो मेटर था और जब हमारी trip खतम हुई तब हमारा trip का ओडो मेटर क्या show कर रहा था? 2400 किलो मेटर that means क्या हुआ? कि हमने कितना travel किया? 400 किलो मेटर और यह 400 किलो मेटर travels करने के लिए हमने कितना time लिया? तो 8 hours लिया है तो हमें sum में total distance and total time taken दोनों दिया है हमें क्या find out करना है? average speed लेकिन average speed हमें km per hour and meter per second दोनों में find out करनी है तो पहले हम क्या करेंगे? total distance travel देख लेते तो total distance travel हमारा कितना हुगा? अब जब trip खतम हुई तब कितना दिखा रहा था autometer 2400 किलो मेटर और जब start की हमने तब 2000 किलो मेटर तो उसका हम differences ले लेंगे तो क्या आजाएगा? 400 किलो मेटर तो हमने total कितना distance travel किया? 400 किलो मेटर time taken दिया है total time taken total time हमें कितना दिया है? सम में 8 hours अब हमें क्या find out करना? average speed किलो मेटर पर hours में और second मेटर पर second में average speed देख लेते हैं average speed के हम formula लिख देएंगे average speed is equal to total distance अब उन total time distance हमने कितना लिया? 400 किलो मेटर and total time कितना था? 8 hours 400 किलो मेटर divided by 8 hours तो कितना आ जाएगा हमारा answer? 50 किलो मेटर पर hour तो हमने यहाँ पर average speed किलो मेटर पर hours में तो find out कर ली अब हमें किस में find out करनी है? meter पर second में तो हमें यहाँ पर क्या है? average speed 50 किलो मेटर पर hours तो दी हुई है अब इसको हमें directly convert कर देना है meter पर second में तो 50 किलो मेटर है तो किलो मेटर को meter में convert करने के लिए हम 1000 से divide करेंगे और यहाँ पर hours में है तो hours में divide करने के लिए 3600 seconds में convert कर लेंगे तो 3600 से divided कर देंगे अब इसको हम multiply करते जाएंगे तो हमारा total answer जो आएगा वो आजाएगा 13.9 meter per second तो इसको हम कैसे करेंगे? तो पहले जो 00 है वो cut कर देंगे यहाँ पर हम 5 और यहाँ पर 18 ले लेंगे अब जो हमारा answer आजाएगा 250 divided by 18 आप करोगे तो हमारा answer आजाएगा 13.9 meter per second तो हमने यहाँ पर kilometer per hours में भी average speed find out कर ली और meter per second में भी हमने find out करी